जाड़े का मौसम शुरू होते ही हम लोगों के सभी के घरों में लड्डू, चिक्की ये सारी चीज़ें बनने लग जाती हैं। गुड़ का इस्तेमाल ज़्यादा होता है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा हेल्दी भी होता है और जाड़े में बहुत अच्छा भी लगता है इसको खाना। तो मैंने आज बनाया है ये मेवे के लड्डू। वैसे तो इसमें गोंद वगैरह भी पड़ते हैं, लेकिन हमने अपने ठाकुर जी के लिए बनाया है और ठाकुर जी को गोंद का भोग नहीं लगता है, तो इसीलिए मैंने सिर्फ मेवे और आटे का लड्डू बनाया है। तो चलिए देख लेते हैं। आटा लिया है, जितना आटा लिया है उतना ही घी ले लेंगे और मेवे आप अपनी पसंद से ले सकते हैं। मैंने बादाम लिया है, काजू लिया है और तरबूज के बीज हैं और पम्पकिन सीड्स हैं और इसके साथ गरी घिस करके ले लिया। जो गोला होता है उसी को मैंने घिस लिया है क्योंकि डेसिकेटेड जो कोकोनट वाला मिलता है उसमें ऑयल की मात्रा बहुत कम होती है। अब हम उस घी में से एक चम्मच घी डाल देंगे और पहले अपने बादाम को जो है फ्राई करके निकाल लेंगे, अच्छी तरीके से रोस्ट करेंगे और इसी में फिर हम काजू और आगे हम सारी चीज़ें इसी में फ्राई करके निकाल लेंगे, अच्छी तरीके से रोस्ट कर लेंगे। थोड़ा सा कलर चेंज हो जाए तब हम इनको निकाल लेंगे। एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, जैसे अब हम ये पिस्ता और पम्पकिन सीड भूनने जा रहे हैं। पम्पकिन सीड, पिस्ता और गरी और मगज या मगज के बीज ले लीजिए। मैंने वाटरमेलन सीड लिए हैं। ये सारी चीज़ों को बहुत कम रोस्ट करना होगा, नहीं तो ये जल जाएंगे और कड़वापन आ जाएगा इसमें। सारी प्रोसेस को करते टाइम फ्लेम का ध्यान रखिएगा, फ्लेम बिल्कुल लो रखिएगा। और एक चम्मच घी में ही ये सारी चीज़ें अच्छी तरीके से भुन जाएंगी। और जो ये तरबूज के बीज हैं और गरी, इन दोनों को हमें भुन करके अलग रख लेना होगा। बाकी जितने भी मेवे और सीड्स अभी हमने भुने हैं उन सबको हमें दरदरा पिस लेना होगा। पिसने से पहले ध्यान रखिएगा कि ये अच्छी तरह से ठंडे हो गए हों और पिसते टाइम भी ध्यान रखिएगा कि पल्स मोड पे पिसिएगा। लगातार अगर आपने पिसा तो ये अपना ऑयल रिलीज़ कर देंगे। अब कढ़ाई को खाली करके उसमें हम घी डाल देंगे और गेहूं के आटे को डाल देंगे। फ्लेम को लो रखेंगे, अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और इसको हम अच्छी तरह से भुनेंगे। हमें इस आटे को बहुत अच्छे से सेकना है। देखिए इसका कलर धीरे धीरे चेंज हो रहा है। जल्दबाजी बिल्कुल नहीं करिएगा, फ्लेम को लो रखिएगा और धीरे धीरे करके इसमें घी डालिएगा। एक साथ सारा घी नहीं डालेंगे। मैंने इसमें घी की क्वांटिटी थोड़ी सी कम रखी है। अगर आप ज़्यादा घी पसंद करते हैं तो ज़्यादा घी भी डाल सकते हैं। और दूसरा, अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो भी इसकी क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं घी की। और अगर आप प्रेग्नेंट लेडीज़ के लिए बना रहे हैं, जो प्रेगनेंसी के बाद जो लोग लड्डू वगैरह बनाते हैं, तो उसमें भी घी की क्वांटिटी बढ़ाई जा सकती है। देखिए हमारा आटा बिल्कुल अच्छी तरीके से भुन चुका है, इसमें से घी रिलीज़ होने लगा, इसका कलर चेंज हो गया है और पूरे घर में बहुत ही अच्छा सा अरोमा आ गया है। देखिए मैंने सारी चीज़ें दरदरी पिस ली है, गरी और तरबूज के बीज को छोड़ करके।
आटे को मिक्स करेंगे। अब इसी कढ़ाई में अपने गुड़ को मेल्ट कर लेंगे। गुड़ को मैंने घिस लिया है, ऐसे ही आप भी करिएगा, या तो घिस लीजिएगा या बिल्कुल बारीक कट कर लीजिएगा। ऐसा करने से हमारी दो चीज़ों का फ़ायदा होगा, एक तो कुकिंग बहुत जल्दी हो जाएगी और दूसरा ये कि ये जो गुड़ है वो इवनली कुक होगा। गुड़ और शक्कर ऐसी चीज़ें हैं जो कि गर्म होने पे बहुत तेज़ी से हीटअप हो जाती हैं, तो इन्हें हैंडल करना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो इसीलिए आपने अगर इसको बारीक कट कर लिया तो एक बराबर से पूरा गुड़ सिकेगा। थोड़ा सा पानी डाल देंगे केवल दो से तीन चम्मच तक, और हमको इसकी चाशनी वगैरह कुछ भी नहीं बनानी है, सिर्फ गुड़ के मेल्ट होने तक हमको इसको गर्म करना है, जिससे कि ये अच्छे तरीके से पूरे आटे में कंबाइन हो जाए और हमारा घी भी कम लगे, क्योंकि ये गुड़ मेल्टेड है तो ये अच्छी तरह से कंबाइन हो जाएगा और हमारे लड्डू आसानी से बंध पाएंगे कम घी होने के बाद भी। अगर तब भी मैंने आपको बताया आपको लगे कि हाँ थोड़ा सूखा हो रहा है तो आप उसमें घी मिक्स कर सकते हैं। गुड़ डालने के बाद आपको बहुत तेज़ी से हाथ चलाना होगा। ध्यान रखिएगा गुड़ बहुत गर्म है तो हाथ बिल्कुल नहीं लगाइएगा। किसी भी कलछी से या किसी भी स्पैचुला से पहले हमें गुड़ को अच्छी तरीके से पूरे आटे में और मेवों में मिक्स कर लेना होगा। ये प्रोसेस तुरंत करिएगा। और जो लड्डू बनाने का भी काम है, जब आपका ये मिक्सचर हल्का सा गुनगुना रहे तभी आप बनाने लग जाइएगा। अगर बिल्कुल ठंडा हो गया तो आपको बहुत मुश्किल होगा लड्डुओं को बांधना। अब मैंने इसमें सोंठ का पाउडर और इलायची पाउडर डाल दिया है। सोंठ की मात्रा थोड़ी सी ज़्यादा करिएगा। इसमें जितनी भी चीज़ें पड़ी हैं ना, सारी ही हेल्थ पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा अच्छी हैं। अगर सबके बारे में बताने लग जाऊंगी तो वीडियो बहुत ही छोटा पड़ जाएगा। पम्पकिन सीड्स और भी सारी चीज़ें जो मैंने इसमें डाली हैं उसके जितने भी बेनिफिट्स हैं, मैंने और अपनी वेट लॉस बहुत सारी रेसिपी शेयर की हैं, उसमें बहुत डिटेल में सबके बारे में बताया है। तो अगर आपको कोई भी जानकारी चाहिए तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स ज़रूर चेक कर लीजिएगा, वहाँ आपको मेरी प्लेलिस्ट और लिंक्स मिल जाएंगी। अब हम इन लड्डुओं को बांध लेंगे। तो ध्यान रखिएगा, जैसे मैंने आपको बताया कि जब गुनगुना हो आपका, मतलब हाथ लगाने लायक आटा हो जाए तभी आप लड्डू इसके बांध लीजिएगा, नहीं तो आपको बांधने में बहुत दिक्कत होगी। थोड़ा सा अगर आपको ऐसा लगे कि ये ड्राई हो रहा है तो इसमें घी पिघला करके आप डाल सकते हैं या थोड़ा सा गुड़ भी डाल सकते हैं पिघला करके। मेरे, मैंने जो गुड़ की क्वांटिटी आपको बताई है वो बिल्कुल एक्यूरेट है मेरे आटे के हिसाब से, लेकिन अगर आप मीठा ज़्यादा खाते हैं तो आप ज़्यादा भी कर सकते हैं और कम खाते हैं तो कम भी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, होप करती हूँ कि आज ये लड्डू की रेसिपी आपको बहुत अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और चैनल में पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल भी नहीं जाइएगा। फिर मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.